A very good morning to all. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Child Development and Pedagogy या बाल विकास के 20 most important multiple choice type questions. Mostly questions आपके previously exam REET, CTET, UPTET exam में पूछे जा चुके हैं और आपके आगे आने वाले TET, SuperTet, REET, CTET में भी आपको बेनिफिशियल होंगे और आपको एग्ज़ाम में मिलेंगे। वीडियो के लास्ट में आप सभी अपने राइट रिस्पॉन्सेज या सही उत्तरों को कमेंट सेक्शन में जाकर बताएँ और अपनी जो आपकी प्रिपरेशन चल रही है UPTET, CTET, SuperTet उसको असेस करें। हमारा आज का पहला प्रश्न है, किशोर बालकों के दिवा स्वप्न के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? क्वेश्चन है हमारा, एडोलेसेंस स्टेज में जो डे ड्रीम की प्रोसेस होती है, ठीक है, उसमें कौन सा जो आपका स्टेटमेंट राइट नहीं है। यह एक सक्रिय खेल का प्रकार है, तो आपका जो डे ड्रीम होता है वो एक्टिव प्ले होता है, ठीक, क्योंकि हम यहाँ पर एक्टिवली किसी फैक्ट के ऊपर, ठीक है, किसी स्टोरी की इमेजिनेशन कर रहे होते हैं, तो एक्टिव प्ले है आपका। दिवा स्वप्न के दौरान किशोर जो भूमिका स्वीकार करते हैं वह नायक का होता है। यहाँ पर डे ड्रीम में क्या होता है, हम जो कुछ भी सोचते हैं, जो कुछ भी देखते हैं, फॉर एग्जांपल आप हवाई दुनिया में चले जाते हैं तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर जो हीरो होता है, जो एक्टर होता है, वो आप खुद होते हैं। पूरी स्टोरी डे ड्रीम की आपके आगे पीछे घूमती है, आपको क्या बनना है क्या नहीं बनना है, तो आपका एक भी आपका डे ड्रीम से संबंधित है, रिलेटेड है। तीसरा आपका, इसमें मानसिक के बजाय शारीरिक क्रिया ज़्यादा होती है, ये आपका रॉन्ग है और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका राइट है। क्यों? क्योंकि दिवा स्वप्न के संदर्भ में या डे ड्रीम के संदर्भ में ठीक नहीं है। क्यों? क्योंकि डे ड्रीम में आपकी मानसिक क्रिया होती है, ठीक है, यहाँ पर फिजिकल या बॉडीली किसी भी पार्ट का पार्टिसिपेशन नहीं होता है। यहाँ पर केवल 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 मेंटल और आपकी मानसिक शक्तियों का प्रयोग ही होता है, जिसमें आपकी इमेजिनेशन, ठीक है, जिसमें आपके तर्क, जिसमें आपके चिंतन का यूज़ होता है। चौथा है आपका, इसमें शारीरिक के बजाय मानसिक क्रिया ज़्यादा होती है, तो ये भी आपका दिवा स्वप्न के संदर्भ में ठीक है। तो दिवा स्वप्न के संदर्भ में जो आपके हैं कौन कौन से, पहला, दूसरा, चौथा, और आपको यहाँ पे बताना है कि कौन सा कथन सही नहीं है। तो आपका क्वेश्चन ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर करेक्ट होगा। इसमें मानसिक के बजाय शारीरिक क्रिया ज़्यादा होती है, मतलब यहाँ पर मेंटल ऑपरेशंस ज़्यादा होते हैं, ठीक है, फिजिकल ऑपरेशन नहीं होते हैं, क्योंकि फिजिकल किसी भी बॉडीली पार्ट का यूज़ नहीं होता है हमारे इमेजिनेशन में, हमारे चिंतन में। यूज़ किसका होता है, मस्तिष्क का या ह्यूमन माइंड का। अगला प्रश्न है हमारा, पाँच साल का एक बालक यह तर्क नहीं कर पाता है कि जब पानी को ऊंचे और सक्रिय गिलास से चौड़े बर्तन में डाला जाता है तो पानी की मात्रा उतनी ही रहती है, ऐसा इसलिए होता है क्यों? यहाँ पर बात हो रही है जीन पियाजे की स्टेजेस की, Cognitive Development की, ठीक है।
जब बालक को, ठीक है, क्या होता है, जब हम बच्चों को पानी दिखाते हैं, एक आपका गिलास होता है, एक आपका बाउल होता है, तो गिलास की लेंथ ज़्यादा होती है तो बालक को क्या लगता है कि गिलास में पानी ज़्यादा है। उसी पानी को जब हम बाउल में पलट देते हैं तो बालक उसी पानी को बता देता है कम कि ये पानी गिलास वाले पानी से, वाटर से कम है। ठीक ठीक है, तो ये क्यों नहीं कर पाता, क्या रीज़न है इसका? वह प्रतीक नहीं बना पाता है, क्यों? क्योंकि उस ऑप्शन पहला सिंबॉलिक थॉट नहीं होते उसके अंदर, सेकंड अनुकरण नहीं कर पाता है, इमिटेशन नहीं हो पाती है, वह पलटावी चिंतन नहीं कर सकता है, रिवर्सिबिलिटी की थिंकिंग एबिलिटी नहीं होती है, चौथा उसका व्यवहार उद्देश्योन्मुखी नहीं होता है, मतलब ऑब्जेक्टिव सेंटर्ड नहीं होता है। तो आपका यहाँ पर ऑप्शन थर्ड करेक्ट रहेगा, पलटावी चिंतन नहीं कर सकता है, उसके अंदर रिवर्सिबिलिटी वाली थिंकिंग नहीं होती है, वो वहाँ पर नहीं समझ पाता, नहीं जान पाता कि पानी उतना ही है, उस पानी को यहाँ पर हमने पलट दिया है। तो बच्चे के अंदर क्या है, यहाँ पर उसके अंदर जो रिवर्सिबिलिटी, जो पलटावी गुण है, उसकी, उसका क्या है, डेवलपमेंट नहीं हुआ होता है। लेकिन नेक्स्ट स्टेज में जाते ही पलटावी गुण उसके अंदर विकसित होने लगता है, उसको हम बोलते हैं कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज। तो वहाँ से वो चीज़ों को बिल्कुल समझने लगता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के किस चरण पर बच्चा वस्तु स्थायित्व को प्रदर्शित करता है? यहाँ पर बात हो रही है जीन पियाजे की Cognitive Development की स्टेजेस हैं, में कौन से स्टेजेस की ये विशेषता है ऑब्जेक्ट परमानेंस। देखो जीन पियाजे, कोहलबर्ग, वाइगोत्सकी आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, C TET, UP TET, REET, इनके जो थ्योरीज हैं आपको वो प्रीवियसली वीडियोस में एक्सप्लेन की जा चुकी हैं, जिनके लिंक आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, वहाँ से आप इन वीडियो को एक्सेस करके इनके बारे में समझ सकते हैं, क्योंकि ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरीज हैं। आपके जितने भी एग्ज़ाम हैं टीचिंग से related, TET, C TET, super TET, REET, H P TET, S TET, कोई भी TET का एग्ज़ाम हो वहाँ पर आपसे पूछे जाते हैं। तो आपका ऑब्जेक्ट परमानेंस, वस्तु स्थायित्व कौन से स्टेज की कैरेक्टरिस्टिक है? पहला आपका कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, दूसरे आपकी फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, तीसरे आपकी संवेदी पेशी अवस्था, सेंसरी मोटर स्टेज, लास्ट है आपकी प्री ऑपरेशनल स्टेज, प्राक संक्रियात्मक अवस्था। तो स्टेज है आपकी ये सेंसरी मोटर स्टेज।
जो बच्चे की पहली स्टेज होती है उसी स्टेज में बच्चे के अंदर एक एबिलिटी आ जाती है, कौन सी? वस्तु स्थायित्व का, ऑब्जेक्ट परमानेंस। कब आती है? जब बच्चा 18 महीने से 24 महीने का होने वाला होता है, तब क्या होता है? फॉर एग्जांपल, हम बच्चे के सामने जो चीज़ होती है वो चीज़ गायब हो जाती, तब भी बच्चे के पास उसकी इमेज रह जाती है, बच्चा समझता है उसका भी अस्तित्व है वहाँ पर। फॉर एग्जांपल, आप बच्चे को टॉफ़ी दिखाएँ, उसके बाद टॉफ़ी को आप छिपा लें, तो बच्चा उन टॉफ़ी को ढूँढने की कोशिश करता है कि वो आपके पीछे हैं या आपने चादर के नीचे छुपा दिए हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, बच्चे के पास ऑब्जेक्ट परमानेंस का गुण आ जाता है। और इससे पहले क्या होता है, बच्चे के सामने जो चीज़ होती है वो उसको देखता है, जैसे वो चीज़ नज़रों से ओझल होती है, बच्चा समझता है कि अब उसका अस्तित्व ख़त्म। लेकिन ऑब्जेक्ट परमानेंस के बाद में बच्चे को पता होता है जो वस्तु उसको दिखाई गई है उसका अस्तित्व होता है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा यहाँ पर क्वेश्चन है, एक विशेष स्तर पर बच्चे मौलिक तर्क का इस्तेमाल या प्रयोग करना शुरू कर देते हैं तथा सभी प्रकार के प्रश्नों का जवाब जानना चाहते हैं। पियाजे ने इसे अंतर्ज्ञान इंट्यूटिव कहा है, कौन से चरण से संबंधित है? यहाँ पर बात हो रही है इंट्यूटिव या अंतर्ज्ञान की जो स्टेज है, ठीक है, ये कौन से स्टेज में है आपके? Concrete operational stage, formal operational stage, sensory motor stage या प्री ऑपरेशनल स्टेज। तो जो आपकी दो साल से सात साल की स्टेज है, ठीक है, कौन सी? प्री ऑपरेशनल स्टेज या प्राक संक्रियात्मक अवस्था। ये दो स्टेज या दो पार्ट में डिवाइड होती है। पहले आपकी होती दो साल से चार साल और अगली होती है आपकी चार साल से सात साल। तो पहली वाले को हम बोलते हैं प्राक संप्रत्यात्मक, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं सिंबॉलिक फंक्शन स्टेज या सब स्टेज है आपकी। और दूसरी आपकी होती है इंट्यूटिव थॉट, ठीक है, सब स्टेज या अंतर्दर्शी या अंतर्ज्ञान अवस्था इसको कहा जाता है। तो यह है आपका प्री ऑपरेशनल स्टेज, प्राक संक्रियात्मक अवस्था की कौन सी स्टेज है? प्राक संक्रियात्मक अवस्था या प्री ऑपरेशनल स्टेज भी आपकी टू सब स्टेज में है। पहले आपकी प्राक संक्रियात्मक या सिंबॉलिक फंक्शनल स्टेज या सब स्टेज और दूसरे आपकी इंट्यूटिव। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी बच्चे को दिया गया विशिष्ट उत्तर कोहलबर्ग के नैतिक तर्क के सोपानों में कि विषय वस्तु के किस सोपान के अंतर्गत आएगा? यदि आप ईमानदार हैं तो आपके माता-पिता आप पर गर्व करेंगे, इसलिए आपको ईमानदार रहना चाहिए। यहाँ पर कोहलबर्ग का मॉरल डेवलपमेंट का थ्योरी है, ठीक है, उसी थ्योरी के बेस पर आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में दे दिया जाएगा। पहली स्टेज आपकी अच्छा लड़का अच्छी लड़की अनुकूलन, दूसरा आपका कानून एवं व्यवस्था, तीसरा दंड और आज्ञा पालन, चौथा सामाजिक संकुचन अनुकूलन। तो यहाँ पर आपका जो राइट रिस्पॉन्स है वो होगा पहला, अच्छा लड़का अच्छी लड़की अनुकूलन, ठीक है, good boy and good girl. कौन सी स्टेज है? ये है आपकी कन्वेंशनल लेवल। दूसरा लेवल है आपका जो उसकी पहली स्टेज मतलब तीसरी स्टेज, ठीक है। देखो कन्वेंशनल में दो, प्री कन्वेंशनल में, कन्वेंशनल में दो और पोस्ट कन्वेंशनल में दो, छः लेवल्स में आपका डिवाइड है। तो कौन सी है आपकी अच्छा लड़का अच्छी लड़की, गुड बॉय और गुड गर्ल, या जिसको हम बोल सकते हैं स्टेज ऑफ एप्रिसिएशन, ठीक है, या प्रशंसा की अवस्था। अगला प्रश्न है हमारा, एरिक्सन के द्वारा प्रतिपादित मनोसामाजिक विकास की अवस्थाएँ हैं। एरिक्सन की थ्योरी है आपकी पर्सनालिटी की, ठीक है, इन्होंने जिसका नाम है साइको सोशल, ठीक है, डेवलपमेंट ऑफ पर्सनालिटी। इसमें इन्होंने इन्होंने कितनी स्टेजेस बताई हैं? छः, आठ, दस, चौदह। तो एरिक्सन के द्वारा जो इनका पर्सनालिटी की थ्योरी है उसमें इन्होंने आठ स्टेजेस को बताया है। अगला क्वेश्चन नंबर सेवन, राजू खरगोश से डरता है। शुरू में खरगोश को राजू से काफ़ी दूर रखा गया। आने वाले दिनों में हर रोज़ खरगोश और राजू के बीच दूरी कम कर दी गई। अंत में राजू की गोद में खरगोश को रखा गया। वह खरगोश से खेलने लगा। यह प्रयोग उदाहरण है। तो यहाँ पर ये आपका लर्निंग की थ्योरी का एक एग्जाम्पल दिया गया है, ठीक है, किसकी थ्योरी से संबंधित है आपको बताना है। प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, ट्रायल एंड एरर थ्योरी, शास्त्रीय एवं अनुबंधन सिद्धांत, क्लासिकल कंडीशनिंग, क्रिया प्रसूत का सिद्धांत, ऑपरेंट कंडीशनिंग, एबव, ठीक है, या ऑल ऑफ द एबव सभी से। तो यहाँ पर देखो आपका राजू खरगोश से डरता था, तो क्या धीरे धीरे बच्चे के साथ में कनेक्शन बनाया गया। यहाँ पर पहले क्या था, थोड़ा दूर, फिर पास, फिर पास, फिर पास, एक टाइम ऐसा आया कि वो राजू की गोद में रख दिया गया। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर होता है शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत, क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी। आपका यहाँ पर राइट रिस्पॉन्स होगा, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर आठवां, गैने ने अपनी पुस्तक द कंडीशन ऑफ लर्निंग में सीखने के कितने प्रकार बताए हैं। गैने की जो थ्योरी है, ठीक है, गैने के लर्निंग थ्योरी में उन्होंने कौन कौन से टाइप्स की लर्निंग की बात की है। उनकी बुक का नाम है द कंडीशन ऑफ लर्निंग, पाँच आठ सात दस, फाइव एट सेवन टेन। तो गैने ने अपनी पुस्तक द कंडीशन ऑफ लर्निंग में बात की है एट टाइप्स की लर्निंग की, ठीक है।
ऑप्शन बी करेक्ट है आपका। और एट टाइप्स की लर्निंग कौन कौन सी है? पहली है आपकी जो सबसे लोअर लेवल की है, संकेत अधिगम, जिसको हम बोलते हैं सिग्नल लर्निंग। सेकंड उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम, स्टिमुलस रिस्पॉन्स लर्निंग। तीसरी आपकी श्रृंखला अधिगम, जिसको हम बोलते हैं चेन लर्निंग। फोर्थ है आपकी शब्द सहचर्य अधिगम, वर्बल एसोसिएशन लर्निंग। फिफ्थ है आपकी विभेद अधिगम, डिस्क्रिमिनेशन लर्निंग। सिक्स नंबर पे है आपकी संप्रत्यय अधिगम, जिसको हम बोलते हैं कॉन्सेप्ट लर्निंग। सेवन नंबर पे है आपका यहाँ पर रूल लर्निंग। और लास्ट में जो हायर लेवल का है आपका प्रॉब्लम सॉल्विंग लर्निंग, समस्या समाधान अधिगम। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा यहाँ पर, बच्चों के सीखने के तरीकों पर सबसे पहले अध्ययन करने वाले व्यक्ति कौन थे? यहाँ पर बात हो रही है बच्चों की जो लर्निंग होती है उसके ऊपर सबसे पहले वर्क किन लोगों ने किया था, कौन से साइकोलॉजिस्ट थे आपके? पियाजे एंड वाइगोत्सकी, पियाजे and Bruner, Vygotsky and Bruner, Bruner and Spearman. तो यहाँ पर आपने नाम सुने होंगे पियाजे और ब्रूनर। पियाजे और ब्रूनर ने बच्चों की जो लर्निंग होती है उसके ऊपर सबसे पहले वर्क किया है और इनकी जो थ्योरी है वो Cognitive Development की थ्योरी है, बालक के संज्ञानात्मक विकास की थ्योरी इन्होंने दी है। क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा यहाँ पर, मानसिक संरचनाएँ जो चिंतन के निर्माण प्रखंड, इसके लिए पियाजे ने किस शब्द का प्रयोग किया? Mental structure which are building blocks of thinking. मतलब इन्होंने बताया है हमारे माइंड में जो ब्लॉक्स आते हैं, ठीक है, जो हम अपने इन्वायरमेंट में चीज़ों को देखते हैं उनको जो स्टोर करते हैं, ठीक है, ब्लॉक के टाइप में, ब्लॉक के फॉर्म में, उसको इन्होंने क्या कहा? स्कीमा, विकास के क्षेत्र, जोन ऑफ डेवलपमेंट, जीन, परिपक्वन प्रखंडन, मैचुरेशन ब्लॉक्स। तो इन्होंने कहा है स्कीमा। आपने जीन पियाजे की थ्योरी में स्कीमा को सुना होगा, मेंटल इमेज होता है, मेंटल पैटर्न होता है, जिसको हम अपने एनवायरनमेंट में वस्तु को देखकर अपने मेंटल इमेज के फॉर्म में हम उसको सेव करते हैं अपनी स्टोरी, अपने स्टोरेज में। स्टोरेज का मतलब यहाँ पर आपका मेमोरी कार्ड हो जाता है और ब्लॉक्स का मतलब यहाँ पर जो आपने इमेजेस देखी हैं, फॉर एग्जांपल जब बच्चा पहली बार कुत्ते और बिल्ली को देखता है तो उनकी जो इमेज हैं वो उसके माइंड में सेव हैं, ठीक है, वो क्या है, स्कीमा है। क्वेश्चन नंबर अलेवन, निम्न में से कौन सा आधारभूत सहायता स्कैफोल्डिंग का एक अच्छा उदाहरण है जिसका आशय समस्या समाधान को तब तक सिखाना जब तक विद्यार्थी शिक्षार्थी स्वयं न सीख सके। यहाँ पर बात हो रही स्कैफोल्डिंग की। स्कैफोल्डिंग क्या है आपको बताना है। समस्या का समाधान जल्दी देने के पुरस्कार देना, उसे यह बताना कि बार बार प्रयास द्वारा कर सकती है, उसे आधा समाधान या हल किया उदाहरण उपलब्ध करवाना, उसे कहना जब तक कि वह समस्या हल नहीं कर लेती घर नहीं जा सकती। स्कैफोल्डिंग का मतलब होता है बच्चा यहाँ पर आधा जानता है, वो स्टार्ट कर देता है, लेकिन उसको फाइनल कंक्लूजन तक नहीं पहुँचा पाता है। तब उसको एक ज़रूरत होती है मोर नॉलेजेबल अदर्स की, जो उसके टीचर, उसके फ्रेंड, उसके मम्मी पापा कोई भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा, उसे आधा समाधान या हल किया गया उदाहरण उपलब्ध कराना है, जिससे कि वो अपनी लर्निंग को आगे बढ़ा पाए, अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारा, कुछ लोग नए लोगों में आसानी से समायोजित हो जाते हैं क्योंकि उनमें उच्च। यहाँ पर बात हो रही है जब हम किसी नए एनवायरनमेंट में जाते हैं, नए सिचुएशन में जाते हैं और बहुत जल्दी हम वहाँ पर एडजस्ट हो जाते हैं, हमको प्रॉब्लम नहीं होती है। तो वो कौन सी इंटेलिजेंस लेवल होता है आपका, क्वालिटी होती है जिसके थ्रू आप एडजस्ट बहुत क्विकली करते हैं। बुद्धि लब्धि, इंटेलिजेंट कोजेंट, शैक्षिक लब्धि, एजुकेशनल कोजेंट, सांवेगिक लब्धि, इमोशनल कोजेंट, आध्यात्मिक लब्धि, स्पिरिचुअल कोजेंट। तो आपका यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट होगा, इमोशनल कोजेंट, सांवेगिक लब्धि। इमोशनल इंटेलिजेंस जिनके पास होता है, जिनके पास उसकी क्वांटिटी ज़्यादा होती है, तो वो लोग बहुत ईजिली किसी भी नए एनवायरनमेंट में को अडॉप्ट कर पाते हैं, उसके अकॉर्डिंग अपने इमोशन को कंट्रोल करते हुए उस एनवायरनमेंट में फिट बैठ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन हमारा, वाइगोत्सकी के अनुसार बच्चे स्वयं से क्यों बोलते हैं? यहाँ पर वाइगोत्सकी की बात हो रही है प्राइवेट लर्निंग, प्राइवेट स्पीच की या पर्सनल स्पीच जिसको हम बोलते हैं। बच्चे अहम केंद्रित होते हैं, ईगोसेंट्रिक होते हैं। ईगोसेंट्रिक की बात की है जीन पियाजे ने, ना कि वाइगोत्सकी ने, ठीक है। बच्चे अपने कार्य को सही दिशा देने के लिए बोलते हैं। बच्चे अपने प्रति वयस्कों का ध्यान आकर्षित करने के लिए बोलते हैं, मतलब वो बोले उनके मम्मी पापा और फैमिली के मेंबर उनकी तरफ ध्यान करें, ठीक है। और बच्चे स्वभाव से बहुत बातूनी होते हैं। तो वाइगोत्सकी के अनुसार बच्चे जो प्राइवेट टॉक करते हैं, ठीक, तो पर्सनल टॉक करते हैं, वो क्यों करते हैं, जिसको प्राइवेट स्पीच भी बोलते हैं, वो इसलिए करते हैं, वो अपने कार्य को सही दिशा देने के लिए बोलते हैं। वो कुछ कार्य कर रहे होते हैं, वो अपने मन में बात करते हैं कि ऐसे करेंगे तो ऐसे होगा। फॉर एग्जांपल, आप कहीं रास्ते में जा रहे होते हैं, आप किसी भी पर्सन को देखते हैं, किसी कोई लड़का हो सकता है, कोई लड़की हो सकती है, वो आपस में बोलता हुआ जा रहा होता है, तो आप सोचते कि पागल है क्या, लेकिन क्या होता है, वो किसी न किसी बात को लेकर अपने आप से बात कर रहा होता है वहाँ पर कि वो कैसे चीज़ को सॉल्व करेगा, कैसे वो आगे जाएगा वहाँ पर, जिसको वाइगोत्सकी ने प्राइवेट स्पीच या पर्सनल स्पीच भी कहा है।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन वाइगोत्सकी का ही है, क्योंकि आपके वाइगोत्सकी, चामस्की, ठीक है, जीन पियाजे, ब्रूनर, कोहलबर्ग, ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं आपके किसी भी एजुकेशनल TET के पेपर में या आपका SuperTet या आपका D triple S B, कोई भी एग्ज़ाम हो वहाँ पर आपसे पूछे जाते हैं। वाइगोत्सकी के अनुसार बच्चे स्वयं से क्यों बोलते हैं? परिपक्व होने से बाय मैचुरेशन, अनुकरण से बाय इमिटेशन, वयस्कों व समवयस्कों के साथ परस्पर क्रिया करने से, या पुनर्बलन प्रदान किया जाता है गिविंग फीडबैक। देखो, जो बच्चे स्वयं से क्यों बोलते हैं, यहाँ पर बताया जा रहा है बच्चे स्वयं से जब बोलते हैं जब वो अपने वयस्कों और उनके घर के बच्चे, उनके घर के बड़े और उनके सोसाइटी के जो बच्चे होते हैं, उनके पीयर ग्रुप, उनके एज ग्रुप, उनको वो सुनते हैं, उनको वो समझते हैं, उनके साथ इंटरेक्ट होते हैं, तभी तो लैंग्वेज का डेवलपमेंट होता है आपका। उसकी, उसके द्वारा जब उनके अंदर लैंग्वेज डेवलपमेंट हो जाता है, भाषा का विकास हो जाता है, तब वो बच्चे स्वयं से बोल पाते हैं। क्योंकि स्वयं से बोलने के लिए भी तो आपको एक लैंग्वेज चाहिए होगी, भाषा चाहिए होगी जिससे आप बात करेंगे। तो क्या है ऑप्शन थर्ड, वयस्कों व समवयस्कों के साथ परस्पर क्रिया या by interacting with adult and peer. तो ऑप्शन थर्ड आपका करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है हमारा बुद्धि मापन, ठीक है, भाटिया बैटरी परीक्षण, भाटिया परफॉर्मेंस टेस्ट बैटरी, ठीक है, इंटेलिजेंस का टेस्ट है। इसमें कितने सब टेस्ट हैं आपके? फाइव फोर एट सेवन। तो भाटिया का जो बुद्धि परीक्षण है आपका उसमें फाइव हैं। पहला आपका कोहोस ब्लॉक डिज़ाइन, सेकंड आपका अलेक्जेंडर्स पास अलोंग टेस्ट, ठीक है, पैटर्न ड्राइंग, ठीक है, और आपका इमीडिएट मेमोरी, लास्ट आपका पिक्चर कंस्ट्रक्शन या चित्र निर्माण। तो जो बुद्धिमापन की भाटिया बैटरी परीक्षण में आपके फाइव सब टेस्ट हैं जो कि आपके पिछली बार को TET के एग्जाम में पूछा भी गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की हम बात करते हैं। यहाँ पर जिस कक्षा कक्ष में विविध पृष्ठभूमि वाले बालक आते हों वहाँ एक प्रभावी शिक्षक है। यहाँ पर बात हो रही है क्लासरूम सिचुएशन की, जहाँ पर सोशल, इकोनॉमिक, ठीक है, मेंटल, फिजिकल, डिफरेंट बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स हैं, तो वहाँ पर एक टीचर प्रभावशाली तरीके से कैसे पढ़ाएगा, कैसे उनको टीच करेगा। पहला, समान आर्थिक पृष्ठभूमि के विद्यार्थियों का समूह बनाएगा, उनको एक साथ रखेगा। मतलब यहाँ पर अब एक टीचर है, वो इकोनॉमिक बेस पर जो आपके हायर वाले, हायर इनकम वाले उनका अलग ग्रुप बनाएगा, लोअर वालों का अलग बनाएगा, बिलो वालों का अलग बनाएगा। तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है, ये नहीं करेगा टीचर। ऐसा करने से भेदभाव होगा, डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो पाएगा या बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन हो जाएगा और बच्चों के अंदर इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आएगा और वो जो टीचर है उसकी क्वालिटी भी नहीं है कि वो क्लास में भेदभाव वहाँ पर करे। तो पहला वाला आपका क्रॉस हो जाएगा। सेकंड, वंचित पृष्ठभूमि के विद्यार्थियों को कठिन परिश्रम करने के लिए कहेगा ताकि साथियों के बराबर पहुँच सके। तो ऐसा भी नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि बच्चों को जाने बिना, बच्चों के लेवल को जाने बिना उनका मेंटल, फिजिकल, इमोशनल पूरी डेवलपमेंट को चेक करना टीचर का काम है। क्यों? क्योंकि टीचर ने वहाँ पर साइकोलॉजी या चाइल्ड साइकोलॉजी को पढ़ा है और वो बच्चों के जो डेवलपमेंट होते हैं स्टेज टू स्टेज वेरी करते हैं, उनकी नॉलेज उसको होती है, तो वो इस तरह से नहीं करेगा। तीसरा, समूह में व्यक्तिगत भिन्नता को बताने के लिए उनकी सांस्कृतिक जानकारी पर ध्यान देगा। बच्चों के इंडिविजुअल डिफरेंसेस को जानने के लिए वह उनसे क्वेश्चन करेगा, उनसे बात करेगा, उनकी सोसाइटी के बारे में, उनके कल्चर के बारे में, जिससे कि वो उन बच्चों के बारे में जान सकें। चौथा, सांस्कृतिक जानकारी की अनदेखी करेगा और एक सर्वमान्य तरीके से सभी विद्यार्थियों के साथ एक व्यवहार करेगा। तो यहाँ पर आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा, समूह में व्यक्तिगत भिन्नता को बताने के लिए उनकी सांस्कृतिक जानकारी पर ध्यान देना। यहाँ पर टीचर बच्चे की जो सोसाइटी है, जो कल्चर है उसका, उसके बारे में जानेगा, समझेगा, किस पृष्ठभूमि से आते हैं, क्या रीज़न है, क्या बच्चे कर सकते हैं। तो बच्चों को वहाँ पर पूरा उनका जो इंडिविजुअल डिफरेंस है पूरी क्लास के सभी बच्चों को जानेगा, उनके अकॉर्डिंग वहाँ पर वो क्लास में ट्रीटमेंट देगा, मतलब टीचिंग करेगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की हम बात करते हैं। विद्यालय यात्रा पर जाने के लिए पोती अपने पिता से बहस करते हुए कहती है, ठीक है, कहती क्या कहती है? विद्यालय यात्रा जाने के लिए पोती को अपने पिता से बहस करते हुए देखकर दादी कहती है, तुम अच्छी लड़की की तरह आज्ञाकारी क्यों नहीं हो? तुम लड़कों की तरह व्यवहार करोगी तो तुमसे शादी कौन करेगा? एक कथन किसको प्रतिबिंबित करता है? सी TET में आपके जेंडर स्टेरियोटाइप के बहुत क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, तो ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका REET SuperTet सबके लिए। पहला ऑप्शन, बच्चों के लालन पोषण में परिवार की कठिनाइयाँ, लिंग समरूपता, लड़कियों और लड़कों के स्वभाव के बारे में रूढ़िबद्ध धारणा, लड़की के लिंग की गलत पहचान। तो आपका यहाँ पर ऑप्शन थर्ड करेक्ट होगा, लड़कियों और लड़कों के स्वभाव के बारे में रूढ़िबद्ध धारणा, gender stereotype. Option C correct होगा, थर्ड करेक्ट होगा आपका। क्वेश्चन नंबर एटीन की हम बात कर लेते हैं यहाँ पर। निम्न में से कौन सा कथन भाषा और विचार के बारे में पियाजे और वाइगोत्सकी के दृष्टिकोण से सही वर्णन करता है? दोनों भाषा को बच्चे के विचारों से जन्म लेते हुए मानते हैं, गलत है आपका, ठीक है। वाइगोत्सकी के अनुसार विचार जन्म ले, पहले विचार जन्म लेता है और पियाजे के अनुसार भाषा का विचार पर प्रभाव पड़ता है।
ऑप्शन थर्ड, पियाजे के अनुसार विचार जन्म लेता है और वाइगोत्सकी के अनुसार भाषा का विचार पर भारी प्रभाव पड़ता है। ऑप्शन फोर, दोनों मानते हैं बच्चे की भाषा से विचार जन्म लेते हैं। तो आपका यहाँ पर थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। पियाजे के अनुसार पहले विचार जन्म लेता है और वाइगोत्सकी के अनुसार भाषा का विचार पर भारी प्रभाव पड़ता है। बच्चे के अंदर पहले विचार आएंगे, उसके बाद बच्चा उन विचारों को बाहर निकालने के लिए भाषा लैंग्वेज का यूज़ करेगा, ठीक है। और वाइगोत्सकी के अनुसार भाषा का जो भाषा हम सीखते हैं, अगर हमने पहले भाषा सीख ली तो हमारे जो विचार होंगे बहुत ज़्यादा फ्लुएंसी में होंगे, मीनिंगफुल होंगे। तो दोनों का आपका है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है हमारा, वह मापनी अंतराल के समस्त गुण के साथ, ठीक है, यहाँ पर स्केल की बात हो रही है, मेजरमेंट के स्केल जो होते हैं, वह मापनी जिसमें अंतराल मापने के समस्त गुण के साथ परम शून्य भी होता है कहलाती है। True zero found in which scale, nominal, ordinal, interval, ratio, नामित, क्रम सूचक या क्रमित अंतराल और अनुपात। जो अनुपात मापनी होती है उसमें ट्रू जीरो होता है और उसके अंदर जो ऊपर के तीनों आपके नॉमिनल, ऑर्डिनल, इंटरवल सभी के गुण पाए जाते हैं। इसको हम परम शून्य, ठीक है, या ट्रू जीरो भी बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की हम बात करते हैं, सृजनात्मक प्रक्रिया से संबंधित नहीं है, not included the process of creativity, preparation, incubation, motivation, illumination. तो आपका यहाँ पर अभिप्रेरणा या मोटिवेशन जो क्रिएटिव, जो क्रिएटिविटी की प्रोसेस होती है उसमें इंक्लूड नहीं होती है। यहाँ पर होती है आपके ट्रांसलेशन, जिसको अनुवादन हम बोलते हैं। और जो आपकी क्रिएटिविटी की प्रोसेस होती है उसमें पहला प्रिपरेशन, फिर आपका इंक्यूबेशन, फिर आपका इल्यूमिनेशन और लास्ट आपका ट्रांसलेशन होता है। तो यहाँ पर हमने डिस्कस किए हैं ChildDevelopment और Pedagogy के ट्वेंटी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि आपके रीट, TET, SuperTet और एच पी TET, ठीक है, जितने भी आपके TET के एग्ज़ाम हैं मोस्टली एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं और रिपीट किए जाते हैं। जीन पियाजे, ब्रूनर, कोहलर, ठीक है, और पावलोव, स्किनर, ये जितने भी आपके साइकोलॉजिस्ट हैं मोस्टली आपके जीन पियाजे, वाइगोत्सकी, ब्रूनर, हावर्ड गार्डनर, इस CTET में आपके बहुत पूछे जाते हैं। और आपका जो जेंडर टाइप का क्वेश्चन है वो भी पूछे जाते हैं। और जो एग्ज़ाम आपके होते हैं, रीट का एग्ज़ाम आपका बहुत ज़्यादा डीपली पूछा जाता है, वहाँ पर वहाँ पर ऊपर ऊपर से नहीं पूछा जाता। CTET का एग्ज़ाम तो पूरा कॉन्सेप्चुअल बेस का होता है, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तभी आप उसको अटैम्प्ट कर पाएंगे। UPTET का पेपर होता है थोड़ा मेमोरी लेवल का, आप जो पढ़ के जाते हैं वो आपको मिल सकता है, लेकिन रीट के एग्ज़ाम में, SuperTet के एग्ज़ाम में, CTET के एग्ज़ाम में जैसा आप पढ़ के जाएंगे आपको वैसा नहीं मिलेगा। यहाँ पर आपको अपने माइंड का यूज़ करना होगा, कंडीशन, सिचुएशन, प्रॉब्लम को समझना होगा, उसके बाद आपको रिस्पॉन्स देना होगा। कोई भी कन्फ्यूज़न हो, कोई प्रॉब्लम, कोई सजेशन, कोई इम्प्रूवमेंट तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.